Good morning to everyone. आज हम स्टार्ट करते हैं geography of Jammu and Kashmir. तो फर्स्ट क्वेश्चन है, which among the following is not an example of side valley. जो साइड वैली का उदाहरण इसमें से कौन सा नहीं है? तो कौन सा नहीं है? Ramkot valley. Answer is A. जो साइड वैली, साइड वैली है कोई भी नदी जब अपने कर्व से छोटी सी वैली बनाती है तो उसको साइड वैली कहते हैं। तो आंसर हमारा कौन सा रहा? Ramkot is not a example of side valley. The normal lapse of temperature in, in J and K is, जो नॉर्मल लैप्स ऑफ टेम्परेचर है जम्मू कश्मीर का तो कितना है? सिक्स डिग्री पर हंड एक हजार metres. Answer is A. Lapse temperature of J and K कितना है? Six degree पर hundred square metres, six centigrade पर thousand square metres. During the summer season, city of Jammu and its environs experience a cold wind decreasing, descending from Shivalik in the night. The cold, cold wind is locally known as. जो गर्मियों के मौसम में, गर्मियों के मौसम में शिवालिक रेंज से रात के समय जो ठंडी हवा चलती है तो उस ठंडी हवा को लोकली हम क्या, क्या किस नाम से पुकारते हैं? तो किसके नाम से पुकारते हैं? डड्डू। Answer is B. ये डिसेंडिंग ऑर्डर में चलती है from Shivalik to Jammu city in the night time. The average means monthly temperature in the month of June at Jammu is, जो मंथली टेम्परेचर होता है जून के महीने में जम्मू सिटी में तो कितना रहता है उसका? 32 degree centigrade. Answer is B. The coldest month in Kashmir is locally term है, जो कोल्डेस्ट मंथ है कश्मीर का उसको लोकली क्या किस नाम से जानते हैं? आंसर is B, Chillai Kalan. इसका टेन्योर रहता है 21 दिसंबर से 13 जनवरी तक का, ये 40 दिन का पीरियड रहता है जो कोल्डेस्ट मंथ है कश्मीर रीजन का। The wide spread rainfall generated by western disturbance in Kashmir locally is known as, जो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस से जो बारिश होती है कश्मीर रीजन में तो उसको कश्मीरी भाषा में क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? आलमगिर। जो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस है ये मेडिटेरेनियन सी से होती है सर्दियों में।
Match of the following according to Kashmiri calendar is not correctly match. इसमें से करेक्टली मैच कौन सा नहीं है? तो सन्नात इसको क्या बोलते हैं? जो कौन सा सीजन रहता है? स्प्रिंग। वह रात इसको रेनी सीजन बोलते हैं। हरुद इसको ऑटम। और शिशिर को क्या बोलते हैं? Very cold. तो कौन सा नहीं है? शिशिर। शिशिर कब स्टार्ट होता है? कौन से महीने में स्टार्ट होता है? जो होता है जनवरी टू मार्च, जनवरी टू मार्च। तो करेक्टली मैच कौन सा नहीं है? शिशिर। Which of the following is the largest natural fresh water lake in India? Bharat की जो फ्रेश वाटर लेक है सबसे लार्जेस्ट कौन सी है? तो कौन सी है? बुल्लर लेक। बुल्लर लेक जो कहाँ है? कश्मीर रीजन में है और ये भारत की सबसे फ्रेश वाटर लेक है, सबसे बड़ी फ्रेश वाटर लेक है और एशिया की, एशिया की सबसे लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है। तो पैंगोंग लेक है ये कहाँ है? ये है लद्दाख रीजन में। ये हाईएस्ट, ये वर्ल्ड की हाईएस्ट अल्टीट्यूड लेक है, अल्टीट्यूड लेक है वर्ल्ड की, ये लद्दाख रीजन में है। The means annual minimum temperature in zero degree of Ladakh is, जो मिनिमम टेम्परेचर रहता है लद्दाख का जीरो डिग्री वो किसके बराबर है? Minus four point one zero centigrade. Answer is B. The outer plains of Jammu are chiefly compose of, जो आउटर प्लेन है जम्मू कश्मीर के ये किसके बनते हैं? अलुवल सॉइल के। ये कौन सी नदियों के जो बनाती है अलुवल सॉइल? कौन सी नदियां बनाती है? रावी, तवी एंड चुनाव रिवर। और कौन सा एरिया कवर करती है? ये एरिया करती है कठुआ डिस्ट्रिक्ट, सांबा, आरएसपुरा एंड अखनूर का एरिया कवर करती है अलुवल सॉइल। ये फर्टिलाइल होते हैं, इसमें कौन सी मैक्सिमम जो फसल कौन सी होती है सबसे ज़्यादा? वीट और राइस।
आउटर प्लेन के एरिया है, ये आउटर प्लेन का एरिया है। The Himalayan drainage is in natures, जो हिमालय जो जल प्रवाह है नेचुरली कहाँ है? Antecedent. Answer is A. Nandi school waterfall is located in, जो नंदी स्कूल वाटरफॉल है जो कहाँ पे स्थित है? तो कहाँ पे है? लिदर वैली में। जो कहाँ से आता है? पीर पंजाल रेंज से toward the Lidder valley. Vedasta and Hydaspes are the incident name of, Vedasta and Hydaspes ये इंसिडेंट नेम किसका है? झेलम रिवर। और इसका कश्मीरी भाषा में एक नाम है इसका वैथ, लोकली नोन है वैथ। Iran and Madhumati are the tributary of, Iran और मधुमती किसकी ट्रिब्यूटरी है? किस नदी की सहायक नदियाँ हैं? किसकी है? झेलम रिवर की। Which of the following river is not correctly match, वह कौन सी नदी है वो करेक्टली मैच नहीं है? कौन सी है? इंडस रिवर, ये कहाँ से ओरिजिनेट होती है? खंबल ग्लेशियर से। झेलम ये सुना बरारी पीक से, और किशन गंगा ये किशन सागर लेक से। ये करेक्ट है। जो करेक्ट नहीं है Chenab, answer is Kullu hills. ये चिनाब कहाँ से होती है? ये बारालाचा, बारालाचा पास से निकलती है। जो कुल्लू हिल्स से कौन सी नदी निकलती है? रोहतांग दर्रे से, जे आर रिवर रावी। रावी कहाँ ओरिजिनेट होती है? कहाँ से? कुल्लू हिल्स रोहतांग दर्रे से। Muzaffarabad is the confluence point of which two rivers, जो मुजफ्फराबाद है पाकिस्तान में, ये इसमें कौन सी दो नदियाँ मिलती हैं? तो किशन गंगा एंड झेलम, दोनों नदियाँ कहाँ मिलती हैं? मुजफ्फराबाद में।
Vishav and Rambira and Rashmi are the tributary of, ये किसकी ट्रिब्यूटरी है? किसकी है? झेलम रिवर्स की। Answer is A. Length of river Chenab in J and K, जो रिवर चिनाब का लेंथ कितना है जम्मू कश्मीर में? कितना है? ग्यारह अस्सी किलोमीटर, एक हजार एक सौ अस्सी किलोमीटर। ये चिनाब रिवर जो कहाँ से ओरिजिनेट होती है? बारालाचा पास से। बारालाचा पास से आके ये कहाँ पे चंद्र और बागा दोनों कहाँ पे मिलती हैं? टांडी में। टांडी में, टांडी में आने के बाद ये दोनों फ्लो करती हैं पंगी वैली से और भारत में कहाँ एंट्री करती हैं? पाडर एरिया में। पाडर एरिया में एंट्री करने के बाद जब भारत से बाहर निकलती है और पाडर एरिया में एंट्री करने के बाद इसका लेंथ बनता है एक हजार एक सौ अस्सी kilometre. Parushni and Iravati are the incident name of which of the following river? Parushni and Iravati जो इंसिडेंट नेम कौन सी नदियों के हैं? तो कौन सी नदियां हैं? रिवर रावी। ये कहाँ से ओरिजिनेट होती है? रोहतांग दर्रे से, Kullu hills. Neeru is a tributary of, ये नीरू है ट्रिब्यूटरी किस नदी की ट्रिब्यूटरी है? तो किस नदी की है? Chenab river. Answer is B. If you like this video please subscribe my channel. Thanks for watching.